सुप्रभात, मैं सुनील कुमार CAREERZONE की ओर से आप लोगों का हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। आज का विषय है यूरोपीय यूनियन या इसे कहा जाए यूरोपीय संघ। इसका प्रारंभिक नाम क्या था, प्रचलित नाम क्या है, इसे सामान्य नाम के विधिवत नाम क्या दिया गया, इसकी विधिवत स्थापना कब हुई, पहली बार स्थापना कब हुई, इसका मुख्यालय कहाँ है, इन सारे बातों पर आज हम लोग विचार करेंगे। कोई भी संस्था स्थापित किया जाता है उसके पीछे कहीं न कहीं कोई उद्देश्य होता है और इस संस्था का उद्देश्य है, साथ साथ यह एक ऐसी संस्था है जिसको कि क्षेत्रीय एकीकरण का स्था क्षेत्रीय एकीकरण बनाने का प्रयास किया गया है। तो आइए बात करते हैं हम लोग कि इसकी स्थापना कब हुआ था। इसी को कहा जाता था पहले यूरोपीय आर्थिक मंच, यानी यूरोपीय संघ का जो पहला नाम था यूरोपीय आर्थिक संघ, और इसका विधिवत नाम रखा गया यूरोपीय संघ। उन्नीस सौ पंचानवे में इसका नाम बदल गया, यानी इसकी स्थापना हुई थी 25 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को रोम संधि के तहत किया गया था। तो उस समय इसका नाम था यूरोपीय आर्थिक संघ और इसका विधिवत स्थापना उन्नीस सौ अंठावन में कर, कर दिया गया और इसका मुख्यालय ब्रुसेल्स को बनाया गया। लेकिन उन्नीस सौ पंचानवे में जाकर के जब इसका बहुत ज़्यादा विस्तार होने लगा और तब इसका नाम बदल करके और तब रख दिया गया यूरोपीय संघ। लेकिन यही संस्था है जिसका एक सामान्य नाम यूरोपियन कॉमन मार्केट के नाम से भी जाना जाता है। इसी संस्था का ये नाम है। जैसा कि हम लोग बात की अभी कि इसकी स्थापना रोम संधि के तहत उन्नीस सौ सत्तावन हुआ था, लेकिन विधिवत उन्नीस सौ अंठावन में, और इसका मुख्यालय इसमें सदस्य देशों की संख्या वर्तमान में सत्ताईस है, पहले अट्ठाईस था। दरअसल इसकी घटना क्या है कि इसका जब विस्तार होने लगा तो उस समय सदस्यों की संख्या अट्ठाईस थी, जो अट्ठाईसवां सदस्य क्रोएशिया है। लेकिन बाद में ब्रिटेन एक ऐसा देश है जो अपनी सदस्यता हटा लिया, यानी यूरोपीय यूनियन से अलग अपने को कर लिया दो हज़ार सत्रह में, जिसके चलते सदस्यों की संख्या घट करके तब हो गई सत्ताईस। अब हम लोग ये जानें कि इस संस्था का उद्देश्य क्या है। ये संस्था का सबसे बड़ा उद्देश्य है कि सदस्य राष्ट्रों के बीच पूर्णतः स्वतंत्र व्यापार के लक्ष्य को प्राप्त करना, साथ-साथ देश की जनता को उनके मानव संसाधन, मानव मूल्यों एक दूसरे से मिलना, संसाधन का सदुपयोग करना, इन सारी चीज़ों को ध्यान में रख करके इसका उद्देश्य बनाया गया था। जब इस संस्था की स्थापना की गई थी, जैसे आपसे पूछा जाए कि यूरोपीय संघ की स्थापना या संस्थापक देश कितने थे, कितने देशों ने स्थापना किया था? तो संस्थापक सदस्य पांच थे। सबसे पहला France, Germany, Belgium, Italy, Luxembourg, Netherland. कौन कौन थे? France, Germany, Belgium, Italy, Luxembourg, Netherland. ये पांच संस्थापक सदस्य देश हैं और धीरे धीरे इसकी सदस्यता बढ़ती गई। सबसे पहले 1973 में सबसे पहले इस संस्था के सदस्यों का विस्तार किया गया। तब तीन सदस्य कौन कौन शामिल हुए? ब्रिटेन, आयरलैंड, डेनमार्क। ठीक, फिर 1986 में इसका जब विस्तार किया गया तब आ गया स्पेन, ग्रीस और पुर्तगाल। और उन्नीस सौ पंचानवे में स्वीडन, फिनलैंड और ऑस्ट्रेलिया भी शामिल हो गया। और 2004 में 10 अन्य सदस्यों देशों को भी शामिल किया गया। और 2007 में छब्बीसवां देश बुल्गारिया, सत्ताईसवां रोमानिया, अट्ठाईसवां क्रोएशिया। लेकिन 2017 में अलग कौन सा देश हो गए? ब्रिटेन। तब सदस्यों की संख्या कितना रह गई? 27 रह गई। यूरोपीय संघ के संचालन कई अंग के द्वारा होता है। जैसे आपसे पूछा जाए कि यूरोपीय संघ के कुल कितने अंग हैं, तो तीन हैं। सबसे पहले यूरोपीय परिषद, यूरोपीय संसद और यूरोपीय आयोग। तो जो सबसे इन तीनों में सबसे महत्वपूर्ण है यूरोपीय परिषद। यूरोपीय परिषद में हर एक सदस्य देश के मंत्री इसमें शामिल होते हैं और जितना भी नीतिगत फैसला लिया जाता है, संधि या समझौता लिया जाता है, तो यूरोपीय परिषद में लिया जाता है। और उसी तरह से यूरोपीय आयोग दूसरा संस्था है। यूरोपीय आयोग में सभी देश के कुल प्रतिनिधि माने लगभग 20 प्रतिनिधि शामिल होते हैं और इनका चयन सदस्य देश मिलकर के ही करते हैं। इनका काम है यूरोपीय आयोग का कि जो परिषद के द्वारा लिए गए निर्णय है, संधि या समझौता है, उसको लागू करवाना इसका लक्ष्य होता है। और तीसरा है यूरोपीय संसद। बजट जब बनती है तो बजट का अनुमोदन यूरोपीय संसद के द्वारा ही किया जाता है। और ये तीन संस्था मिलकर के यूरोपीय परिषद यानी यूरोपीय आयोग को संचालन करती है। और इस संस्था के कार्य और प्रगति को देख करके 2012 में इसे शांति का नोबेल पुरस्कार दिया गया था। यह एक ऐसी यूरोपीय संस्था है जिसको क्षेत्रीय एकीकरण का प्रयास किया गया और ये संस्था अपने आप में यूरोपीय यूनियन के लिए बहुत ही मजबूत और सशक्त संस्था मानी जाती है। ठीक है दोस्तों, आज का विषय यहीं पर समाप्त करता हूँ। फिर हम किसी दूसरे विषय को लेकर उपस्थित होंगे। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।